दोस्तों groww app को हम कैसे यूज करते हैं, कैसे उसमें हम कोई भी स्टॉक बाई करते हैं, शेयर कैसे बाई करते हैं या सेल करते हैं, कैसे क्या प्रोसेस होता है groww app में इन्वेस्टिंग का, ये सारा कुछ डिटेल से इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और बिल्कुल बेसिक से सिखाएंगे। हम यह मानते हैं कि आप बिल्कुल नए हैं, groww app के बारे में आप कुछ भी नहीं जानते हैं, तो आइए आपको बताएंगे कि आपको groww app कैसे यूज किया जाता है, क्या प्रोसेस होता है, कैसे उसमें पहले शेयर को खरीदा जाता है या फिर खरीदने के बाद कैसे उसको बेचा जाता है, यह सब कुछ लाइव डिटेल से आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो काफ़ी शानदार होगी वीडियो, बिना किसी देर के हम चलेंगे स्क्रीन पे। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पर हूँ, आइए आपको बताते हैं कि groww app को हम यूज कैसे करते हैं। तो सबसे पहले देखिए आपको करना क्या होगा ना, अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल के प्ले स्टोर से ना groww app को डाउनलोड कर लीजिएगा। जब groww app को आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें अकाउंट बनाना होता है, ठीक है। अकाउंट बनाना दोस्तों सिंपल है, आप अपना यहाँ पे बैंक डिटेल वगैरह ऐड करके इस ऐप में आप अपना अकाउंट बना सकते हैं, ठीक है। जब आप अपना अकाउंट बना लेंगे ना तो यहाँ पर ऐसा ही ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन शो होंगे, नीचे स्टॉक होगा, फिर mutual fund होगा, फिर यहाँ पे बिल्स होंगे। ऐसे तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। अब आइए फाइनली मैं आपको बताता हूँ कि groww app को हम कैसे यूज करते हैं। तो पहली बात तो यह कंफर्म हो चुकी है कि सबसे पहले हमको इस ऐप में अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। इस ऐप में अकाउंट क्रिएट कर लेने के बाद ऐसे ही पेज पर आपको देखने को मिलेगा आप जब groww app को ओपन करेंगे। बात आपको सेकेंड बताना चाहूँगा दूसरी कि जैसे होता क्या है, यह टोटल ऐप जो है ना शेयर मार्केट पर ही डिपेंड है। तो शेयर मार्केट सोमवार से शुक्रवार तक खुलता है यदि कोई सरकारी छुट्टी नहीं है तब। और उसके बाद जो टाइमिंग होता है, सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट से शेयर मार्केट चालू होता है, शाम के साढ़े तीन बजे तक शेयर मार्केट खुला रहता है। तो जो कुछ भी हमें इसके अंदर करना है वह सुबह के साढ़े नौ से शाम के साढ़े तीन के बीच तक हमको सारा कुछ कर लेना है। तो आइए आपको बताते हैं कि सबसे पहले आपको सिखाते हैं ग्रो एप्लीकेशन में हम पहला शेयर कैसे खरीदते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आगे के बहुत सारी चीज़ें आपको बताते हैं, ठीक ना। तो आइए आगे चलते हैं। आपको करना क्या है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे देख पा रहे होंगे लिखा है मोस्ट बाट ऑन ग्रो, मतलब ग्रो पर आज सबसे अधिक कौन सा शेयर खरीदा जा रहा है। तो जैसे कि देख सकते हैं G T
और बहुत सारा सारा कुछ दे रहा है डिटेल, लेकिन यह आज का है, कब का है, आज का है, मतलब आज यह, यह जो शेयर है अधिक से अधिक खरीदा गया है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आज कौन-कौन से शेयर सबसे ज़्यादा गेन किए हैं, बढ़िया उनका परफॉर्मेंस था, यह सारी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और यहीं लूजर की भी लिस्ट होगी, लूजर पे क्लिक करेंगे तो कौन-कौन से शेयर घाटे में गए हैं ये भी आप यहाँ पे देख पाएंगे, इधर गेनर इधर लूजर, ठीक ना। नीचे आएंगे तो इंट्राडे भी एक शेयर मार्केट का हिस्सा होता है, अभी बताऊंगा आपको, तो उसमें किसने किसने परफॉर्मेंस अच्छा किया है उनका भी लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन होगा स्टॉक इन न्यूज़, मतलब न्यूज़ में कौन-कौन से शेयर का खूब मतलब, मतलब वही है प्रचार प्रसार चल रहा है, उनका भी यहाँ पर लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको कुल मिला के एक चीज़ आपको गाइडलाइन करना चाहूँगा, कोई कितना भी कहे कुछ भी कहे, लेकिन जब आप शेयर को बाई करिएगा अपने हिसाब से जांच पड़ताल करके ही दोस्तों करिएगा, मेरी भी बात आप मत मानिएगा, ठीक ना। आइए बताते हैं, हम प्रोसेस सारा कुछ सिखाएंगे, लेकिन जांच पड़ताल करके खुद करके आप अपना यहाँ पे शेयर को बाई करिएगा। आइए मैं बताता हूँ यहाँ पे जांच पड़ताल कैसे शेयर का किया जाता है। जैसे ऊपर की तरफ आपको एक सर्च बार दिया गया, गया होगा, ठीक है, अभी मैं दिखा रहा हूँ। देखिए ऊपर की तरफ एक सर्च बार दिया गया होगा, इसी सर्च बार पर आपको क्लिक करना है। जब इस सर्च बार पर आप क्लिक करेंगे, अब जैसे मान लीजिए जिस कंपनी के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं, ठीक है, या इसी में से बैक आ जाता हूँ मैं, अभी सर्च बार पर चलता हूँ, उससे पहले मैं कुछ बातें बता दूँ। जैसे इसी में से किसी कंपनी के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं, जैसे कि वोडाफोन आइडिया कंपनी यहाँ पे है, इसके बारे में जानकारी लेना है, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ग्राफ दिखाएगा, ठीक है, कि शेयर मार्केट वोडाफोन आइडिया का किस तरह से चला है। तो यहाँ पे वन डी है, मतलब एक दिन का यह ग्राफ है, वन वीक है मतलब एक सप्ताह का ग्राफ है, कैसे घटा कैसे बढ़ा है, वन मंथ है यानी एक महीने का है, वन वाई मतलब एक साल का है, पाँच वाई मतलब पाँच साल का है, ऑल मतलब जब से कंपनी बनी है तब से अब तक का है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं किस प्रकार से ग्राफ चला है। ऐसे जब अपने फिंगर को आप स्लाइड करेंगे तो date by date, timing by timing, सारा कुछ सारा कुछ यहाँ पे डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। और भी जब आप नीचे आएंगे तो इस कंपनी के बारे में और भी बहुत सारी जानकारी आपको देखने को पढ़ने को मिल जाएगी कि इस कंपनी का पूरा मतलब वॉल्यूम क्या है और मार्केट डेप्थ क्या है, सारा कुछ आप यहाँ से अच्छे से पढ़ सकते हैं। कितने लोगों ने पैसा लगाया, कितने लोगों ने होल्ड किया है, कैसे कैसे क्या है, मार्केट कैप क्या है इनका मतलब कंपनी का, यह सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यानी यहाँ से यह आइडिया लग जाता है कि आप यहाँ पे कंपनी के बारे में आ, क्या सोच सकते हैं, क्या समझ सकते हैं, उनका यहाँ पे पूरा ब्यौरा लिखा गया है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक ना। तो जैसे मान लीजिए ऐसे हो गया पढ़ने के लिए। अब मान लीजिए किस कंपनी का शेयर आपको ख़रीदना है, ऊपर सर्च बार दिया है, सर्च बार में जाइए। जैसे कि मान लीजिए मुझे वोडाफोन आइडिया का ही ख़रीदना है, तो हमने जैसे लिखा वी आई
या वोडाफोन, ठीक है, वोडाफोन, तब तक वोडाफोन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब वोडाफोन आने के बाद हम वोडाफोन आइडिया पे ऐसे क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देगा आपको, एक सेल का एक बाई का। लेकिन किसी भी शेयर को खरीदने से पहले इसमें पैसा अपने वॉलेट में ऐड करना होगा groww app के, उसके बाद इस शेयर को आप खरीद सकते हैं। आइए बताते हैं पैसा कैसे ऐड किया जाता है। कोने पर आपकी प्रोफाइल होगी, इस प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहीं पर एक ऑप्शन होगा, मेरे में बयालीस रुपये सतासी पैसे करके कुछ पैसे हैं जो पहले मैंने ऐड किया था। यहीं पर एक ऑप्शन है ऐड मनी का, इस ऐड मनी पर आप क्लिक करिए। उसके बाद आपका गूगल पे फ़ोन पे जो भी ऐप होगा यहाँ पे सजेस्टेड करेगा और आप जितना अमाउंट ऐड करना चाहें कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे सौ रुपये करना है तो मैंने सौ रुपये यहाँ पे भर दिया और ऐड मनी पर गया। ध्यान दीजिएगा जो बैंक अकाउंट यहाँ पे शो कर रहा है इसी खाते से पेमेंट करिएगा, ठीक है, तभी पेमेंट एक्सेप्ट होता है, ठीक है। और उसके बाद आप आगे बढ़ के और आप अपना काम यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से आगे बढ़ जाता हूँ और उसके बाद हम अपना यूपीआई से पेमेंट वगैरह कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा नंबर वगैरह वेरीफाइंग हो रहा है, फैचिंग यहाँ पे अकाउंट डिटेल्स वगैरह हो रहा है। तो हम चाहें तो अपना मतलब बैंक अकाउंट भी इसी में ऐड कर सकते हैं, जो उस यूपीआई में अपना बैंक चलता है उसी को आप इसमें भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम आगे बढ़ चलते हैं और यहाँ से अपना हम बैंक अकाउंट यह वाला जो है अपना मतलब प्रोसेस इसको फिल कर देते हैं। जैसे यूपीआई आप बनाते हैं ना, इसी तरह से इसमें यूपीआई भी बनाना पड़ेगा। तो आप अपना एटीएम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट और अपना यहाँ पे expiry month year ATM card का डाल के ओके करके अकाउंट लिंक कर लीजिएगा। या तो फिर आप बैक आके दोबारा ट्राई करेंगे तो आपका गूगल पे फ़ोन पे ऐप भी उठा लेता है, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक ना। चूज पेमेंट मेथड का ऑप्शन आता है, यहाँ से ऐप भी आप ले सकते हैं। मैंने गूगल पे को लिया और ऐड पे क्लिक किया, ठीक है। और इसके बाद हम डायरेक्टली गूगल पे ऐप से भी पेमेंट कर सकते हैं, या तो groww app खुद में एक यूपीआई है, चाहें तब अपना खाता इसमें भी लिंक करके और डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं, ठीक ना। तो मैं यहाँ से गूगल पे ऐप को चूज किया और यहाँ से आइए मैं पेमेंट करता हूँ। और मैंने अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे सेलेक्ट करके जैसे ही पे वाले ऑप्शन पे क्लिक किया और यहाँ से जैसे हम अपना यूपीआई पिन डाल के राइट करेंगे, राइट किया तो तुरंत हमारी पेमेंट यहाँ से डन हो जाएगी और हमारे वॉलेट में जाके पैसा यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जैसा कि अभी आप देख पाएंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, पेमेंट हमारा ऐड हो गया। अब यहाँ से हम डन कर देंगे। आप देख पा रहे होंगे मेरे वॉलेट में एक सौ बयालीस रुपये के आसपास अब पैसे हो गए हैं, ठीक ना। आइए अब आपको मैं शेयर खरीदने का तरीका बताता हूँ। मैं डायरेक्टली चलना चाहूँगा उसी पेज पे, ठीक ना। तो मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ वी आई वोडाफोन आइडिया और आ गया। इस पेज तक आपको समझाया था। अब इधर ऑप्शन है बाई का, इधर ऑप्शन है सेल का। मान लीजिए इसके शेयर को हमें ख़रीदना है तो एक शेयर का दाम है सत्रह रुपया अट्ठाईस पैसा, ठीक ना। तो हम बाई पर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब डिटेल से समझिएगा थोड़ा सा। यहाँ पे होता है डिलीवरी, इंट्राडे, एमटीएफ, ठीक है। तो यदि आप डिलीवरी पे क्लिक करके ऑर्डर को बाई करते हैं, ठीक है, तो इस और मतलब जो शेयर आप खरीद रहे हैं इसको आज खरीद के दो दिन बाद, चार दिन बाद, पाँच दिन, दस दिन, एक साल, दो साल बाद कभी भी बेच सकते हैं। यहाँ पे इंट्राडे है। इंट्राडे में यदि आप खरीदेंगे तो सुबह खरीदेंगे, शाम को आपको बेचना पड़ जाएगा।
और नहीं बेचेंगे तो लोग खुद बेच देते हैं। एम टी एफ का ऑप्शन इसमें भी आप क्लिक करेंगे एम टी एफ में, तो ये भी मतलब थोड़ा सा अलग टाइप से है, ठीक है। तो हम तो प्रेफर करते हैं डिलीवरी में लेना, क्योंकि इसमें अपने हिसाब से हम लोग मैनेज कर पाते हैं, ठीक ना। तो अब हम आएंगे यहाँ पे क्वांटिटी लेंगे, यहाँ पे कितना शेयर खरीदना चाहते हैं। सत्रह रुपये का एक शेयर है, सत्रह रुपये उनतीस पैसे का। तो मान लीजिए मुझे दो शेयर खरीदना है, दो भर दिया और मेरा जो चार्जेज है यहाँ पे यह लगेगा, मेरे में बैलेंस यह है वैलेट में जैसा कि शो हो रहा है। सिंपल है, बस बाई वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। और देखिए एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आप प्राइस भी सेट कर सकते हैं कि आप मार्केट प्राइस पे लेना चाहते हैं या अपने हिसाब से प्राइस जब होगा तब लेना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए सत्रह रुपये अट्ठाईस पैसा है तो हम चाह रहे हैं कि सोलह रुपया पचास पैसा हो जाए तब लें, ठीक है। तो जब मार्केट सोलह रुपये पचास पैसे पर आएगा तब एक्टिवेट होगा, नहीं तो कैंसिल भी हो जाएगा। तो इसलिए यदि करंट वाले प्राइस पे लेंगे तो तुरंत हो जाएगा, नहीं तो प्राइस आप सेट भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, लेकिन उसमें टाइम लगता है। तो हम लिमिट को हटा देते हैं, एट मार्केट ही रहने देते हैं और दो शेयर हमको चाहिए, दो भर दिया और बाई पर क्लिक किया। जैसे बाई पे क्लिक किया, हमारा दो शेयर यहाँ पे खरीद लिया हमने वोडाफोन आइडिया का, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ से हम डन कर देंगे। तो मेरा यहाँ पे डन करने के बाद होल्डिंग में शो हो रहा है, या अभी हमारा शेयर जो है एडजस्ट हो जाएगा, शेयर मार्केट में चला जाएगा, ठीक ना। तो यह हो गया खरीदने वाली बात। अब आइए आपको बताते हैं कैसे शेयर को बेचा जाता है। तो शेयर दोस्तों, जब आपका शेयर फ़ायदे में हो तभी बेचिएगा, ठीक है। तो आइए बताते हैं शेयर को कैसे बेचा जाता है। दोस्तों जो कुछ भी करिएगा अपने हिसाब से करिएगा, प्लीज़ आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, हम बस आपको प्रोसेस बता रहे हैं, ठीक है। तो आइए, जब शेयर को बेचना हो, जब आप फ़ायदे में रहे तभी शेयर को सेल करना चाहिए। तो आइए सर्च बार में जाइए और जिस शेयर को बेचना है उस शेयर को सर्च करिए। जैसे कि मैंने वी आई को सर्च किया, और मतलब वोडाफोन को, तो वोडाफोन यहाँ से आ गया। वोडाफोन पे क्लिक किया। अब सेम वही प्रोसेस है, बाई सेल दोनों दिख जाएगा आपको। मेरे पास टोटल वोडाफोन आइडिया के नौ शेयर हैं, मैंने पहले भी ख़रीदा था, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे ख़रीदा था दोस्तों, आप अपने हिसाब से लीजिएगा। तो मैंने पंद्रह रुपये तैंतीस पैसे पे ख़रीदा था, जो आज के टाइम में सत्रह रुपये पचपन पैसे हो चुके हैं। इसको हम बेचना चाह रहा हूँ, ठीक है, दो शेयर को। तो कैसे बेचेंगे आइए बताते हैं। यहीं पे सेल वाला ऑप्शन है, सेल पे क्लिक करेंगे। कितना शेयर आप बेचना चाहते हैं, मेरे पास नौ शेयर है, नौ में से मैं दो शेयर बेचना चाह रहा हूँ, दो मैंने फिल कर दिया और वही सेम आ गया। यहाँ पे आप प्राइस भी सेट कर सकते हैं, लेकिन जब प्राइस उतना होगा तभी सेल होगा, यदि मार्केट पे करेंगे तुरंत हो जाएगा। तो मेरा मार्केट पे ही है, सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और जैसे क्लिक करेंगे सेल ऑर्डर सक्सेसफुल हो गया, डन कर देंगे, ठीक है। आपको बता दें अब हमारा जो यह पैसा है यह आ, कुछ टाइम बाद यहाँ पे वैलेट में आ जाता है और वैलेट में आने के बाद हम इसको 48 घंटे के बाद, वैलेट में आने के बाद 48 घंटे बाद इसको विड्रा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने बैंक खाते में हम इसको विड्रॉल कर सकते हैं, ठीक ना। तो इस तरह से शेयर को बाई और सेल किया जाता है। यह पैसा दोस्तों जब आप सेल करेंगे अपने शेयर को तो उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है आपको यहाँ पे आपके अकाउंट तक पैसा आने में।
लगभग यहाँ पे मतलब चौबीस से अड़तालीस घंटे लग जाते हैं, अड़तालीस घंटे मैक्सिमम मान के चलिए लग जाता है। यहाँ से विड्रॉल वाले पे क्लिक करके आप इसको अपने अकाउंट में मंगा सकते हैं। तो जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी उम्मीद करते हैं दोस्तों। यदि अच्छी लगी हो, पार्ट टू की हो सकता हो आपको कि हम सेकेंड पार्ट बनाएं इस पर इन्वेस्टिंग के बारे में, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। यह था दोस्तों इन्वेस्टिंग के बारे में कि कैसे हम अपने पहले शेयर को बाई करें groww app के थ्रू, जैसा कि मैंने बताया। यदि आप कमेंट करेंगे तो mutual fund इन्वेस्टिंग अगले वीडियो में सिखा देंगे, एस I P investing सिखा देंगे। तो जानकारी अच्छी लगी हो ना, यदि आप हमारे वीडियो से संतुष्ट हैं, यहाँ तक आए हैं, तो कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट करेगा ताकि मेरा भी दिल गदगद हो जाए और नई वीडियो आपको मैं groww app पे अच्छी से अच्छी दे सकूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा क्योंकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहती है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।